सब्सक्राइब कीजिए pets plaza चैनल को, उसके साथ बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए लेटेस्ट डॉग वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
जय हिंद फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त आज का होस्ट करण प्रसाद और आप देख रहे हैं आपका favourite YouTube channel Pets Plaza. आज का जो वीडियो का टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। जैसे कि बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं या बहुत सारे यूट्यूब में देखा है मैंने, सर्च होते हैं कमेंट में, तो कमेंट में पूछते हैं मुझे कि एक जो सिंगल पर्सन होता है, जैसे कि मैन हुआ, वो ऑफिस वर्कर है या उनको प्रॉब्लम होता है, तो उनके लिए कौन सा डॉग है। तो आज मैं इस वीडियो में 10 ऐसे डॉग बताऊंगा जो कि एक सिंगल पर्सन के लिए, जो 10 नंबर पे जो डॉग है वो है हस्की। एक हस्की, एक इसका 10 नंबर पे रखने का रीज़न ये है क्योंकि ये काफ़ी अच्छा डॉग ब्रीड है फर्स्ट ऑफ ऑल, और उसके बाद ये एक समझदार डॉग ब्रीड है, अभी एक बहुत चलंती में है, बहुत इसका डिमांड है इंडिया में। तो ये 10 नंबर रखने का रीज़न ये है क्योंकि इसको आपको मॉर्निंग में हाफ एन आवर और इवनिंग में हाफ एन आवर या नाइट में आपको हाफ एन आवर इनको टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि इनका ग्रूमिंग में आपको टाइम लगता है। तो फर्स्ट टाइम जो डॉग रखना चाहते हैं तो उनके लिए भी अच्छा डॉग है, बट इनको आपको टाइम देना पड़ेगा। जब तक आप इनको टाइम नहीं दोगे तो ये डॉग इनका हेल्थ अच्छा नहीं रहेगा, प्लस और उनके साथ वो उनका जो कोट होता है वो अच्छा नहीं रहेगा। तो सुबह शाम आपको टाइम देना पड़ेगा। और फर्स्ट टाइम जो सिंगल पर्सन है उनके लिए भी काफ़ी अच्छा डॉग है। 9 नंबर पे है वोडाफोन डॉग, जिसे पग डॉग के नाम से भी बहुत लोग जानते हैं। तो ये डॉग भी बहुत रीज़नेबल, बहुत अंडरस्टैंडिंग डॉग ब्रीड है, जो कि फर्स्ट टाइम जो सिंगल पर्सन है, जो बहुत बिजी रहते हैं अपने काम में, शेड्यूल में, उनके पास फार्म है या उनका कोई बिजनेस है या कोई प्राइवेट सेक्टर में वो काम करते हैं, जॉब करते हैं, तो उनके लिए भी ये डॉग अच्छा है, बहुत अच्छे से एडजस्ट हो जाता है। और प्लस इनका एक बेनिफिट होता है कि साइज़ में ये छोटे होते हैं और ये क्या करते हैं, इनके केज में भी आप रख सकते हो इनको। ये समझ लीजिए आपके घर पे छोटा स्पेस है तो आप केज में भी रख सकते हो, बहुत ईजिली रह जाता है। बट जैसे कि हर एक डॉग को आपको टाइम देना पड़ता है, इनको भी half an hour, one an hour आपको एक दिन में टाइम देना पड़ेगा। तो आप ये डॉग भी रख सकते हो इनको 9 नंबर पे। नंबर 8 पे है गोल्डन रिट्रीवर, जो कि आप समझ सकते हो ये बहुत इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड है। बहुत सारे मूवीज़ में इनको रखा गया है, इसका मतलब ये काफ़ी इंटेलिजेंट है, काफ़ी समझदार होते हैं अकॉर्डिंग टू the अलग डॉग ब्रीड से, दूसरे डॉग ब्रीड से। तो ये डॉग आप अपने घर पे रख सकते हो यदि आप बहुत बिजी रहते हो अपने काम में, शेड्यूल में, या अपने डॉग को टाइम नहीं दे पाते हो या अपने फैमिली मेम्बर को टाइम नहीं दे पाते हो, तो ये सिंगल पर्सन के लिए काफ़ी अच्छा डॉग है। 8 नंबर पे इनको ऐसा रखने का रीज़न ये है क्योंकि इंटेलिजेंट तो है बट इनको थोड़ा ग्रूमिंग का प्रॉब्लम आता है, इस वजह से इनको 8 नंबर पे रखा गया है।
तो ये बहुत इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड भी होते हैं और बहुत क्यूट लगते हैं। मतलब एक तरह का ये लैब्राडोर ही है, बट ये बालों वाला लैब्राडोर है, इसको ऐसे आप बोल सकते हो। और अब आता है नंबर सेवन पे एक giant gentle giant dog breed, जो कि ग्रेट डेन, जो कि काफ़ी समझदार, काफ़ी इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड होता है, बहुत हाइट में। यदि जो पर्सन सिंगल है, उनका बजट अच्छा है, फॉर एग्जांपल काफ़ी अच्छे कमा लेते हैं, सैलरी अच्छा मिल जाता है उनको, उनका घर का स्पेस का कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये डॉग ब्रीड आप ले सकते हो। ये सिंगल पर्सन के लिए भी है, जो अनमैरिड है, उनके घर पे रखने के खाली वो देखभाल करते हैं, तो ये डॉग ब्रीड आपके लिए भी है। बहुत समझदार है, ऐसा नहीं कि इनको फैमिली मेम्बर के साथ ही रखना पड़ेगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो आप इनको आराम से अपने घर पे ला के रख सकते हो, बट इनका थोड़ा बजट थोड़ा हाई हो जाता है। जिनका बजट कम है तो ये डॉग ब्रीड उनके लिए नहीं है, जिनका बजट थोड़ा सा हाई है उनके लिए ये डॉग ब्रीड आराम से है, क्योंकि इनका जो डाइट है, सप्लीमेंट है, कैल्शियम इनको भरपूर मात्रा में दिया जाता है, क्योंकि इनका हाइट के वजह से। अब आते हैं, बात करते हैं नंबर सिक्स के बारे में। नंबर सिक्स पे है इंग्लिश बुलडॉग, जो कि काफ़ी कॉस्टली डॉग ब्रीड है, बहुत कॉस्टली डॉग ब्रीड है। इनका जो प्राइस स्टार्ट होता है वो वन लाख से स्टार्ट होता है, तो ये सबके लिए नहीं है। तो जो जिनका बजट काफ़ी अच्छा बजट है, काफ़ी अच्छे सैलरी है, काफ़ी अच्छे कमाते हैं, तो बजट का कोई इशू नहीं है, तो ये डॉग आप ले सकते हो। बहुत रेयर डॉग ब्रीड है, आपको हर एक घर पे या हर एक सिटी में भी ऐसा ऐसा बहुत सारे सिटी है जिसमें कि इंग्लिश बुलडॉग है ही नहीं। तो ये बहुत इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड, बहुत क्यूट सा डॉग ब्रीड है और ये बहुत लेजी डॉग ब्रीड होता है, इस वजह से इनको नंबर सिक्स पे रखा गया है। और ये बहुत लेजी डॉग होता है, प्लस ये एक केज पे या एक कोने पे रह जाएंगे, सिर्फ इनको खाने से और सोने से मतलब होता है, ठीक है। तो ये सो सोते समय भी खर्राटे लेते हैं। एक मैं इस इनका फैक्ट बता देता हूँ आपको। तो ये एक ऐसा डॉग ब्रीड है जो कि आराम से आपके घर पे सिंगल पर्सन के लिए काफ़ी अच्छा डॉग ब्रीड है, आराम से रह सकता है, आप ले सकते हो, बजट का कोई इशू नहीं है। तो नंबर फाइव पे बात करते हैं one of the most intelligent dog breed, जो कि सभी लोग जानते हैं, जर्मन शेफर्ड के बारे में। जर्मन शेफर्ड ऐसा एक डॉग ब्रीड है जो इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड के बारे में बात की जाए, लॉयल डॉग ब्रीड के बारे में बात की जाए, या ऐसा डॉग ब्रीड जो कि फेमस भी है और ये इंडिया में स्पेशली आराम से मिल जाते हैं, बजट फ्रेंडली भी है। ये फोर्टीन थाउजेंड ट्वेल्व थाउजेंड से स्टार्टिंग हो जाता है, जैसा जिनका बजट होता है वो आप ले सकते हो। तो ये डॉग ब्रीड को फाइव नंबर पर रखने का रीज़न ये है क्योंकि इनका भी कोर्ट का थोड़ा प्रॉब्लम आता है, कोर्ट में आपको थोड़ा मेंटेन देना पड़ेगा। यदि कोई भी ऐसा पर्सन है जो एक डॉग को टाइम ही नहीं दे पाता है, मतलब उनको सिर्फ खाना देना है, पीना देना है, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। बट ऐसा यदि है तो आप जर्मन शेफर्ड की तरफ ना जाए, क्योंकि थोड़ा इनको टाइम देना पड़ता है, at least one an hour सुबह, एक इवनिंग में वन एन आवर शाम को देना पड़ता है। तो ये देने का बहुत ज़रूरत है।
अब बात करते हैं one of the most important dog breed के बारे में, जो है 4 नंबर पे पिटबुल। पिटबुल बहुत बदनाम है इंडिया में स्पेशली, या बाहर कंट्री में, बहुत सारे कंट्री में बैंड भी है, बट ऐसा कुछ नहीं है। यदि आप पिटबुल के साथ आप रहोगे, अपना टाइम स्पेंड करोगे, तो ये डॉग ब्रीड बहुत इंटेलिजेंट, बहुत हार्ड वर्किंग डॉग ब्रीड होता है। तो ये सिंगल मैन के लिए बहुत परफेक्ट डॉग ब्रीड है। पंजाब के साइड में आप चले जाओगे तो वहाँ पर पिटबुल छाया हुआ है। पिटबुल हर एक घर पे, हर एक पथी में मिलेगा आपको। 4000 से पिटबुल स्टार्ट हो जाता है। क्वालिटी आपको लो मिलेगा, बट 4000 से आपको क्वालिटी स्टार्ट होता है। सिंगल पर्सन के लिए काफ़ी अच्छा डॉग ब्रीड है, जो अपने घर पे उनको टाइम नहीं दे पाते हैं, या इनको ऐसा नहीं कि एक एसी चाहिए, फ़ैन चाहिए, आप इसको सॉइल के आसपास ही बांध दोगे, फॉर एग्जांपल पक्की ज़मीन ना हो वहाँ ही बांध दोगे तो वहाँ पर भी एडजस्ट कर सकता है। तो ये आप डॉग ब्रीड ले सकते हो यदि आप इसे हैंडल कर पाओ तो। नंबर 3 पे आता है आपका बॉक्सर पपी। बॉक्सर एक बहुत अच्छा डॉग ब्रीड है जो कि पंच फेस के साथ है, बहुत रिंकल आते हैं फेस में, तो इनके बारे में अब मैंने आगे भी डिस्कस कर चुका हूँ। तो ये डॉग ब्रीड बहुत इंटेलिजेंट और बहुत एथलीट डॉग ब्रीड है। यदि आप अपने डॉग को काफ़ी टाइम नहीं दे पाते हो, सिंगल पर्सन हो, बिजी पर्सन हो, अपने लाइफ स्पैन में अपने लाइफ में बहुत बिजी हो, आपके घर पे आपके घर पे कोई फीमेल नहीं है जो कि इनको केयर कर पाए, आप बाहर रहते हो सब समय, 12 घंटे के जॉब में हो या 10 घंटे के जॉब में हो, तो ये डॉग ब्रीड आपको लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनका जो कोट है, कोट भी बहुत छोटा होता है और बहुत सिंपल कोट है, मतलब इसे आप मेंटेन करना भी बहुत इजी होता है। इनका जो फूड का क्वांटिटी भी है वो भी काफ़ी कम होता है, एक मीडियम जैसा डॉग खाता है वैसा है। सप्लीमेंट कैल्शियम भी मीडियम है, बहुत ज़्यादा नहीं देना पड़ता है। तो ये डॉग आप ले सकते हो ये सिंगल पर्सन हो तो। अब बात करते हैं नंबर 2 पे फ्रेंच बुलडॉग, जो कि काफ़ी इंडिया में कुछ कुछ समय से, मतलब 2 3 4 साल से ये डॉग ब्रीड काफ़ी पसंद किया जा रहा है। बहुत लोग इसे पसंद कर रहे हैं, बहुत लोग रखना चाहते हैं, क्योंकि ये एक पग का सेकंड वर्जन है। मतलब पग का जैसा ही फेस होता है इनको, बट इनका जो ईयर होता है वो स्टैंडिंग में होता है, इनका जो टेल होता है वो थोड़ा शॉर्ट होता है। तो एक तरह का ये पग है, सेकंड वर्जन है पग है। तो ये बहुत सारे कोट कलर में आते हैं, जैसे कि पग आता है 2-3 कोट कलर में आता है, बट ये काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट कोट कलर में आते हैं, जो कि बहुत लोग इन्हें पसंद करना या पसंद करना चाहते हैं। ठीक है, यदि आप कोई भी प्राइस के बारे में वीडियो चाहते हो तो मेरे ऑलरेडी प्राइस के बारे में वीडियोज़ है, वहाँ जाके आप देख सकते हो। नंबर 1 पे है आपका अपना या सबका हमारा दुलारा डॉग ब्रीड, जो कि लैब्राडोर है। जो इसके बारे में हम क्या कहें वो कम पड़ जाएगा इस ब्रीड के बारे में, तारीफ़ के बारे में। तो बहुत इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड है ये, सिंगल पर्सन के लिए काफ़ी अच्छा है। तो इसके बारे में मैं कुछ नहीं कहूँगा।
तो यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो पसंद आए तो क्या करना चाहिए, आपको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दे। और यदि आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं, मुझसे बात करना चाहते हैं, कोई भी क्वायरी हो आपके बारे में, कोई भी मन में क्वायरी हो तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, स्क्रीन में भी दिख रहा होगा, वहाँ जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं आराम से। वहाँ जाके आप मुझे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हो, कोई भी प्राइस के रिलेटेड आप डॉग ले रहे हो वहाँ भी प्राइस के रिलेटेड भी पूछ सकते हो। और मेरा pets plaza फेसबुक में पेज है, वहाँ भी जाके लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट अनदर वीडियो के साथ। जय हिंद, बंदे।